लेलो दोस्तों वेलकम टो माई यूटूब चैनल मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ गनेज जी गनेज जी को रोचेट गनेज जी कैसे बनाने है एक गनेज जी की वीडियो तो मैंने यूटूब में अपलोड की है मैं उसका लिंक डिस्करप्सन में डाल दूंगे आप वहा गनेज ज़ati में ले रखें declarer चैकल ले रखें और मैंने इसके लिए लेर रखा है यह 11 नंमर का mistakes रख्ण है मैं इसके ले रखें या कैंची और यह ले आपको बताना भूल गी और हमने इसको बनाने के लिए पिन भी ले रखे तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हमने बनानी है मैजिक चैन इस तरीके से हम बना लेंगे magic chain बना ली है magic chain बनाने के बाद हमने बनाने है single crochet हमने गनेजी में single crochet ही बनाने है देखिए इसके अंदर हम six single crochet बना लेते हैं इस तरीके से single crochet बनाना है two three four five six यह देखिए मैंने six single crochet बना ली है six single crochet के बाद हम गनेजी को बनाना सर से नीचे की तरफ start करें हम सर से सुरुवात करें सबसे पर हमारा यह सिर बनेगा फिर इसके बाद हमने छोटा वाला तागा इस तरीके से खीच लेना है और फिर हमने यहां पर पिन लगा लेनी है इस फंदे में हम पिन लगा लेते हैं इस तरीके से जिससे के हमें पता चले हमने यहां से start किया है और आप यह पिन जरूर लगाना उसके बाद हमने देखिए पहले फंदे में करना है वन सिंगल क्रो से इसी फंदे में एक और सिंगल क्रो से करेंगे हम तू हमने फंदे आप बढ़ाने है फंदे इंक्रीज करने है तो हम तूटू सिंगल क्रो से पूरी रो में कर लेंगे हम जहां तक पिन लगे हैं वहां तक हमने तूटू सिंगल करने इस तरीके से देखिए दोस्तों मैंने तूटू कर लिए हैं जिसमें पिन लगी थी पिन मैंने निकाल दी उसके अंदर भी हम तूटू सिंगल करो से बनाएंगे दो सिंगल करो से तो यह पूरी रो हमने कंप्लेट कर ली है इसके बाद हमने फि त् सेमि हमने पूरी पूरी रो में करना है। यहां पर टोटल हो जाएंगे 18 सिंगल क्रों से 18 सिंगल क्रों से देखी दोस्तों यह वाली रूपी कंप्लीट होगी है अब हमने करना है यहां पर 18 सिंगल क्रों से हैं अब हमने करना है पहले फंदे में वन सिंगल क्रों से दूसरे फंदे में भी वन सिंगल क्रों से करेंगे की तीसरे फंदे में करेंगे हम two single croce है one इसी फंदे में एक और two सेम यही हमने पूरी रो में करना है तू फंदों में one single croce है और तीसरे वाले फंदे में two single croce है तो हम यह वाली रो कंप्लेट करने के बाद आपको मिलते हैं ये देखिए दोस्तों ये वाली रोवी complete हो गई है यहाँ पर total है 24 फंदे 24 सिंगल क्रो से यहाँ पर है अब हमने करना है पहले फंदे में 1 सिंगल क्रो से दूसरे फंदे में भी 1 सिंगल क्रो से तीसरे फंदे में भी 1 सिंगल क्रो से चौते वाले फंदे में हम 2 सिंगल क्रो स से करेंगे कि तू सेम्हें पूरी रों में करना है और यहां पर टोटल हो जाएंगे 30 पंद ह्थла 50 सिंगल ने यह दोस्तों यहांपर टोटल हो गए हैं 30पंद सिंगल क्ल прरूय क्याET है आधि हम इस पिन को नीचे लगा लेंगे क्योंकि आभ हमने यहां पर 50 सिंगल करुषे ही करना आया जब तो हम आपको 5 row complete करने के बाद आपको मिलते हैं देखिए दोस्तों मैंने 5 row complete करते हैं 1,2,3,4,5 अब इसके बाद हमने ये पिन भी निकाल लेनी है यहां से और इसको हम फिर से यहां उपर लगा देंगे अब हमने इसमें सूड बनानी भी इसी में हम सूड भी बनाएंगे तो हमने बारा फंदे बारा चैन हम बारा फंदे हम छोड़ देंगे जैसे देखिए 1,2,3,4,5,6,7,8,8,9,10,11,12 12 फंदे हमने छोड़ के 12 छोड़ के हम 13 वाले फंदे में हम इस तरीके से सिंगल कुरो से कर लेंगे देखिए यहां से हम ऐसे सिंगल कुरो से कर लेंगे यहां से ये वाले में हम सूड बनाएंगे यहां हम सोड बनानी शुरू करेंगे यहां और हमने इस में पूरी रो में जहां तक हमारी पिन लगे हैं वन वन सिंगल करो से कर लेना है इस तरीके से हमने अलग से सोड बना कर नहीं लगाने हैं हम इसी में सोड बनाएंगे हम and single croce पूरी रोह में कर लेते हैं जी देखिए अब हम इस पिन को भी निकालेंगे और यहाँ पे हम फिर एक single croce कर देंगे देखिए दोस्तों यहाँ तो हमने 12 पंदिे चोड़ दे, हमा पार total थे 30 single croce हमने 12 सोन बनाने के लिए छोड़ दिये और यह बचे हुए हमारे हैं 18 सिंगल कुरू से अब हमने करना है देखिए पहले फंद में हमने एक करना है दूसरे फंद में हम फंदे को कम कर लेंगे इस तरीके से पूरी रो हमने कम्पलीट करनी है यहां तक अभी हम पिन नहीं लगाएंगे क्योंकि हमें पता चल जाएगा हमने यहां तक करना है पहले में फंद में कर लेंगे मैं आपको एक वह स्करना विर्ता देखिए हमने इस तरीके से खरना है फंदक हम देखे पहले फंदे से लेना है फिर दूसरे फंदे से लेना है फिर तीनों फंदक के अंदर से लेना है इस तरीके से हम फंदे को कम करेंगे यह देखिए दोस्तों इस तरीके से आएगा अब यहां पर टोटर यहां भी बारा है यहां भी बारा है तो अब हम यहां स केचे की मदब स्सें हम कि इतना कट कर लेते हैं मैं safest बाद ना मिया से जोड़ लेंगे के हमारे पास यह यह की कलर को यह इतना सा बचा हुआ था है अलग से नहीं है तो हम इसैपorta कर के लगा तो हम यहां से ही लेंगे फंदे से यहां से इस तरीके से ले लेंगे आप देखिए हमने इस तरीके से करना है वन सिंगल कुरो से ग्यार दस रो में हम वन सिंगल कुरो से कर लेते हैं अब हमने यहां से भी और एक फंदा यहां से ले करके हमने फंदे को कम करना है यहां पर एक फंदा यह देखिए इस तरीके से हम फंदे को कम कर लेते हैं और फिर यहां पर रह जाएंगे हमारे पास 11 सिंगल क्रो से रह जाएंगे फिर हम इस फंदे में भी हम यहाँ पर सिंगल क्रो से करेंगे यह देखिए इस तरीके से हमारे पास अब यहाँ पर रह जाएंगे हमारे पास टोटल 11 सिंगल क्रो से अब हम अब हमने करना है देखिए फिर से हमने अब 9 फंदों में हमने एक-एक करना है और फिर हमने फंदा कम करना है नोफंदों में हम एक-एक सिंगल क्रो से इस तरीके से कर लेते हैं ये देखिए दोस्तों नोफंदों में एक-एक सिंगल क्रो से कर लिया फिर से हम फंदा एक यहां नीचे की दरफ में फिर से कम हो जाएगा पहले फंदे से लेंगे फिर दूसरे फंदे से लेंगे हम और फिर इस तरीके से तीनों फंदों से लेंगे अब हमने करना है पूरी रो में 11 सिंगल क्रो से ही करना है अभी हमने फंदे कमनी करना है एक रो में हम 11 सिंगल क्रो से कर लेंगे यहां पर टोटल है यहाँ पर टोटर रहे हैं नौ फंदे हम पूरे फंदों में एक रो में 11 सिंगल कुरू से कर लेते हैं देखिए दोस्तों अब हम 7 फंदों में 11 सिंगल कुरू से कर लेंगे फिर हमने फंदों यहाँ पर कम कर लेना है इस तरीके से अब हमने देखिए दोस्तों अब हमने 11 सिंगल कुरू से करना है फिरी रो तक हम 11 सिंगल कुरू से ही करेंगे जब तक हमारी फिरी रो कंप्लीट नहीं हो जाती हम 11 सिंगल कुरू से ही करेंगे इस तरीके से अब हम यहाँ नीचे पिन भी लगा लेते हैं जिससे हमें पता चलेगी हमारी three row इस तरीके से हम पिन लगा लेंगे अब हम three row जब तक हमारी पूरी नहीं होती तब तक one one single row से ही करेंगे दोस्तों हमारी three row complete हो गई है अब हम इसमें पहले cotton भर लेते हैं तो दोस्तों मैंने cotton भी भर ली है अब हमने देखें यहां पे करना है फिर से हमने एक फंदा हमने यहां पे कम करना है और हमने वन रो तक वन सिंगल क्रो से ही करना है इस तरह किसे हम करते हैं यह देखिए दोस्तों यह वाली रो कंप्लीट होगी फिर से हम एक और फंदा हम यहाँ पर कम करेंगी क्योंकि आप हमने फंदे कम करते रहने हैं और सुड को प्रोड यह हामारी पतली होती रहें गैए भंप फिर से वनवान सिंगल क्रोशी कर लेंगे पूरी रोम यह कि इस तरह के से देखिए यहां तक हम नहीं कर लिए पिर से अंत्यादा एक कम करेंगे और फिर से वन वन क्रोशी करेंगे यह देखिए फिर से हम फंदा एक और कम करेंगे और पूरी रो में वन सिंगल क्रोशी करेंगे हमने टूरो में टूरो कर लेती हुँ मैं देखिए दोस्तों मैंने वन वन सिंगल क्रोशी टूरो कर ले अब इसमा हम थोड़ी थोड़ी कोटन भर लेंगे इस तरीके से सून में कॉटन भर लेते हैं है ज्वाधा टाइट नहीं वन वन नीं को आप देखिए दोस्तों फिर से हम फंदा एक और कम करेंगे कॉटन हमने भर दिए जिससे सोप है उसी इसाम से हम ने कर लिए है फिर से हम यहां पर फंदा फिर से हम कम करेंगे और फिर से हम वन वन सिंगल क्रोशे कर लेंगे कि थी थी भंदा में किया फिर से हम ने यहां पर कम कर लेंगे अब तो यह हमारा पूरा कम्प्लीटी हो गया है यह देखिए अब हम इसको कैंची की मदस से कट कर लेंगे हमने थोड़ा बड़ा तागा इसलिए कट किया क्योंकि यह हमारे सिलाई की काम भी आ जाएगा हमने सूड को इस तरीके से यह देखिए ऐसे मूरनी है इस तरीके से मूरनी है यह देखिए अब हमने यह बोड़ी हमने यहां से यहां से नीचे को हमने बोड़ी बनानी स्टार्ट करनी है आज की वीडियो में मैं आपको इतना ही बताऊंगी अब मैं आपको बताऊंगी पार्ट टू में क्योंकि वीडियो ऐसी भी बहुत बड़ी होगी है तो मिलते हैं आपको हम पार्टर टू में इसके आगे पार्टर टू में बताएंगे आपको थैंक यू